गुड इवनिंग तो अलड़ माइश्टूडेंट इस वक्त हमाया ख्याल से शाम के पाच बज रहे हैं और यह जो क्लास मैं आज पढ़ाने जा रहा हूं यह फाइनेंसल अकाउंटिंग का टॉपिक है इंशुरेंस क्लेम और इंशुरेंस क्लेम में चैप्टर में मैंने लॉ और मैं आज उसी का जो दूसरा पार्ट है लॉसा प्रॉफिट उसको स्टार्ट करने जा रहा हूं तो लॉसा प्रॉफिट पहले तो हम समझने की लॉसा प्रॉफिट होता क्या है जैसे मान के चलिए कि सपोज यह एक शॉप है काई की शॉप है क्लॉथ कपड़े की अब य तो जब आग लगेगी तो नुकसान किस चीज का होगा नुकसान होगा इस्टॉक का तो उसके लिए हम कौन से ट्रॉफिक पढ़ चुके हैं लॉस आफ इस्टॉक का नुकसान होगा तो इस्टॉक का क्लेम निकालना होगा उसको कैसे निकालेंगे लॉस आफ इस्टॉक से ठीक है यह तो justify हो गया अभी जैसे इस वक्त जो इंडिया में जो एक त्रास्दी चल रही है उस त्रास्दी का नाम है को रूना 21 दिन का लॉकडाउन है इसका मतलब आप समझ रहे हैं 21 दिन तक no business अब जब business नहीं होगा तो आप बताएए कि profit होगा या loss profit होगा या loss जाइड सी बात है कि जब business नहीं होगा तो sales होगी नहीं होगी और जब sales नहीं होगा तो profit होगा नहीं होगा तो उसी को हम क्या बोलेंगे loss of profit पता है जब पहली बार मैंने ये नाम सुना ना loss of profit मैंने कहा या ये क्या है loss of profit, profit का loss अभी खेर मुझे जन्रल इन्शोरेंस के बारे में इतना नहीं बता भले भी कौम में मेरा topic रहा हो मतलब मेरा स्पेसलाइजेशन था लाबाद इन्वर्सिटी में इन्शोरेंस पढ़ा था लेकिन अब 2008 की बात है उतना तो मैं अपने वाईवा में भी नहीं बोल पाया था अब लासबाइफायर आग से लास होता है या आग से प्रॉ। का लास होता है तो मैं जान रहू हूँ मरीन इन्श्वरेंस होता है कैई तरह की बिजनेस में कैई तरह की लास होगि आपने a movie देखी होगी oh my god उस movie में पूरा एजेंडा ही Act of God पे था जिसके लिए परेश रावल ने केस फाइल कर दिया था कुर्ट में गौड के ऊपर इंस्वरेंस कंपणी ने कह दिया था कि भाई मैं आपको क्लेम नहीं दूंगा तो पता चला कि भाई आक्ट ऑफ गौड में क्लेम नहीं मिलता तो उसी तरह की बात है यहां पे भी अब कोरोना मतलब अगर कोई भारत में किसी भी तरह कि अगर कोई तरासदी या लॉकडाउन होता तो उसमें क्ले मिलता है नहीं तो चाहिए सरु समझाना कि लॉगडाउन है तो भी बacular बशुमेंस नो से लो confident जैसे मैंने आपके पायर की बात रखी थी अब लग गई अब अगने कि सीजन में ही आपका दुकान में आपके आग लगगी कपड़े की अब आप क्या करेंगे सेल होगी कि नहीं होगी बिजनेस एफेक्टेड रहेगा जतने दिन तक आग लगने से जतने दिन तक बिजनेस एफेक्टेड रहेगा अब उस दौरान आप क्या करेंगे अब आपको आपने दिवाली के लिए पूरा स्टॉक भी भर रखा होगा कैसे करेंगे क्या करेंगे तो आप चाहिए से बात है कि इंक्रीज कॉस्ट और वर्किंग आपके खर्चे बढ़ेंगे आप एक सामने या असपास कोई दूसरी प्रिमिसे से दुकान किराय पे लेंगे जहां पर अल्टरनेटिव या कुछ समय के लिए अपने शॉप को उठाके वहाँ पर शिफ्ट कर देंगे वहाँ पर बिजनेस क इधर है हमारी पुरानी दुकान इधर है इस बोर्ट पर उसने ध्यानी नहीं दिया वह तो क्या करेंगा चला जाएगा बगल वाले क्या या दूसरे क्या है या कहीं और किसी और मार्केट में आपको नुक्सान हुआ पांच कस्टमर आ रहा हैं पांच में से दो ही आपके कर पांच रहा है कितने नहीं पहुंच नहीं थैं या निकर टीन की सेल चुम हो गए जब तीन से से बात है तीन से प्रॉफिट भी कम वह उस सेल के कम होने का रीजन क्या है that is the reason fire तो insurance company कुछ-कुछ insurance company loss of stock के साथ loss of profit का भी claim देती है अब उसको हमें समझने के लिए कैसे करना है पहली चीज़ तो यह एक important topic है और अभी तक मैंने जो कल जब मैंने scanner उठाया था तो उसमें मैंने देखा था कि पिछले 4-5 attempt में लगातार इन्होंने loss of stock के question पूछे है loss of profit का question हमाई ख्याल से 2016 के पहले के attempt में है यह एकात होंगे दर तो आने के chances है क्योंकि इस बार की जो MTP set 2 है उसमें भी loss of profit का ही question दिया हुआ है तो sir हम कैसे करते हैं इस topic को तो भही इसका step number one है step 7 step है 7 step में question खतम हो जाता है step number one क्या कहता है step number one indemnity period indemnity period आग लगी मान लिजए एक जन्वरी 2001 में आग से नुकसान 6 महिने तक था 30 जून 2001 यह आपका indemnity period हो गया step number two calculation of short sales इसका क्या formula है भाई? शॉर्ट सेल का और शॉर्ट सेल का पहले मतलब सुझा दीजे sir short का मतलब क्या होगा? मेरे आपकी हिसाब से short का मतलब क्या होगा मेरे हिसाब से तो कम और sale का मतलब आपको पता है क्या बिक्री कम बिक्री तो कैसे पता चलेगा कि बिक्री कम हुए है ज्यादा Short sales equal to sorry standard sales minus actual sales सार ये standard sales क्या होता है भाई एक बार बतहिए आग कब लगी है कब तक business affected था इस period का जो sales होगा वो standard होगा और इस period का जो sales होगा वो actual होगा इसके ठीक पीछे कौन सा साल होगा यानि कि एक जन्वरी 2000 से लेकर 30 जून 2000 तक की जो सेल होगी वो कहलाएगी स्टैंडर्ड क्या हम पिछला स्टैंडर्ड ले रहे रहे न और एक जन्वरी 2000 एक से लेकर 30 जून 2000 एक तक की जो सेल्स होगी वो क्या क्या गाएगी एक्ट्यूवल अब इस्टिप नंबर तीसरा क्या फार्मूला है भाई स्टिप नंबर तीसरा का क्या है यह क्या क्या कुलेशन ओफ जी पी आर ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो नेट प्रॉफिट प्लस इंशूर्ड स्टैंडिंग यहां पे इस्टैंडिंग चार्ज इसका मत्ताब है फिक्स चार्ज चार्ज इस डिवाइड बाई टर्न ओवर मल्टिप्लाइड बाई हंड्रेड यह हो गया आपका इससे क्या आजाएगा आपको ग्रॉस प्रॉफिट का रेशियो पता चल जाएगा अब इस्टिप नंबर फोर पे आते है इस्टिप नंबर फोर क्या कह रहा है इस्टिप नंबर फोर लॉस आफ प्रॉफिट कैसे निकलेगा लॉस प्रॉफिट बाई मैं शॉट फॉर्म थोड़ा से यूज कर ले रहा हूं लॉस प्रॉफिट को मैं लॉपी लिगते रहा हूं आप एक्जाम में मत यूज करिएगा शॉर्ट सेल्स मॉल्टिप्लाइड बाई जी पी आर जोब ने निकाला था इस ट्रिप नमबर फाइफ की बात करें लॉस अब प्रॉफिट का क्लेम कमपनी दे देगी अब मैं आपको पहली स्लाइड पर फिल ले चलता हूँ आप आजाओ यहां पर बचाय रखने के लिए क्या किया एक दूसरी दुकान किराय पर ले ली तो यह दुकान मैंने किराय पर क्यो ली अगर आग लगी होती आग ना लगी होती तो क्या मैं यह दुकान किराय पर लेता नहीं लेता ये दुकान किराय पे लेने की वज़ा क्या है आग आग लगना ही वज़ा है ना इस दुकान को हमने जो किराय पे लिया है इसकी वज़ा क्या है आग लगी इस ले लिया तो अब क्या होगा आग लगी इस वज़े से हमने लिया तो हमारा खर्चा बढ़ा की नहीं तो इसका भ इंक्रीजट कोस्ट और वर्किंग इसको कैसे निकालते हैं लीष्ट और फॉलोइंग तीनों में जो सबसे कम होगा उसी को लेंगे पहला पॉइंट है एक्चुवल एडिशनल एक्सपेंस जो क्वेशन में दिया होगा दूसरा पॉइंट क्या है एक्चुवल एडिशनल एक्सपेंस इन्टू नेट प्रॉफित प्लस इंसूर्ड इस्टांडिंग चार्जेज डिवाइड बाई नेट प्रॉफित प्लस टोटल इस्टांडिंग चार्जेज और तीसरा है बाई एक बाई बताईए जो हमारी एक्चुल सेल्स हुई है फिर मैं स्लाइड वन पर आता हूं इस दुकान पर जो सेल हुई है अगर आग लगी होती और यह दुकान हम किराय पर ना लेते तो क्या हमारी सेल होती एक जन्वरी मैं एक्जांपल पर लेके चल रहा हूं 30 अगर देख लीज आप लो इस टिप नमबर वन इंडिमिनिटी पीर इस टिप नमबर टू शॉर्ट सेल्स निकालना फॉर्मूला है इस्टैंडर सेल्स माइनस अक्चुल सेल्स इस टिप नमबर थ्री क्याल्पलेशन आप जीप आर ग्चुल्स आप लोग जाल्स असल आप ड्री स्टेब नंबर टूर्य र्शॉर्मूला नौन आप लोग जाल्स नॉन आप लोग जाल hell expressions नॉन आ भाग मैं आप लोग ए depends जीप नमबर ऑ ऐस guarantees complet formula क्या है loss of profit plus additional expense minus saving in expense अगर कुछ रहा तो that is the gross claim if any step number 7 last step average clause average clause क्या होता है मैंने बता दिया है आपको loss of stock में already formula है gross claim into policy question में दिया रहाएगा policy के माउंट divide by यह जो last में divide by लिखने जा रहा हूँ यही main है यही पूरे के पूरे step की यही जान है gross profit on annual turn over before fire sir यहां पर हम लेंगे क्या बिटा आग कब लगी है अगर आप example के हिसाब से चलो तो मैंने indemnity period के हिसाब से आग कब लगी है एक जन्वरी 2001 को अब एक जन्वरी 2001 के ठीक पीछे कौन सा महिना होगा 21 दिसंबर तक की जो सेल्स होगी बारा महिने का 31 दिसंबर तो की जन्वरी से पहले दिसंबर एंड होगा ठीक पीछे के बारा महिने कम लेते हैं तो 31 दिसंबर तक की जो सेल्स होगी उसका जो gross profit ratio निकाला है उससे multiply करके gross profit निकाल लेंगे आपे तो हमारा average clause आजाएगा ठीक है क्लियर नेक्स्ट आते हैं सीधा question पर अब भाई CMA वालों के लिए है CMA वाले भी इसको देख सकते हैं क्योंकि उनके आँ अभी ये topic पूछता है पांच छे नमबर ये उनके आँ भी आएगा exam में तो आप आज ये module पर module पर जो आपका study note है ना special transaction वाला accounting for special transaction पुरानी module पर आप आईए और सीधा मैं आपको ले चल रहा हूं question number 34 पर 34 illustration number 34 देखिया आपको दिख रहा है affair occurred on 1st July 2013 सबकी module में नई वाली module में हो सकता है changes हूं लेकिन पुरानी module में दिया हुआ है 2012 उसको ठाके सही कलीजेगा affair occurred on 1st July 2013 in the premises of A Ltd and business was practically disorganized up to 30 November 2013 from the books of account the following information was extracted actual turnover from 1st July 2013 to November 2013 यहां पर 30 November 2013 यहां पर 30 November 2013 तक एक लाग 20,000 यह actual हो गया तो standard के लिए आपको क्या देखना है 13 की जगह पर क्या हो जाएगा 12 और बाकी सबकु सेम रहेगा यानि 1 July 2012 से 30 November 2012 तक की sales तो turnover from 1 July 2012 यहां पर दिया नहीं है July to 30 November 2012 तक की sales हो जाएगी standard net profit given insured standing charges given turnover for the last financial year यह भी दिया हुआ है turnover for the period ending 30 June इसको जला देखिए आप के आग कब लगी है और turnover कब तक का दिया हुआ है year ending बोल दिया ना यानि कि साल बर का 30 June यानि की 12 मेने का turnover total standing charges दिया 144 तक कंपनी incurred additional expense क्यों additional expense भाई मैंने बताया था आपको 18,000 which reduced the loss in turnover there was also a saving during मतलब यह 18,000 का additional expense किया इससे आपका जो turnover का loss था वो कम हो गया reduce the loss of turnover there was also a saving during the indemnity period 4972 अब इसमें question में point है the company hold the company hold a loss of profit policy for 3,30,000 having an indemnity period for six months कितने की policy ले रखी है 3,30,000 रुपए indemnity period कितना है six months there has been a considerable increase in trade and it has been agreed that an adjustment of 20% be made in respect of upward trend in turnover यानि पिछले साल की तुलना में इस साल जो turnover है उसमें upward trend है यानि कि 20% की बढ़ हुत्तरी है बढ़ रहा है तो जब 20% बढ़ रहा है अगर यह हम क्या देते downward in turnover तो हम क्या करेंगे जैसे मान के चलो कि सपोज अभी कोरोना का effect है और अगर मान लो कि जब अभी lockdown खतम होगा और हमारा बिजनेस से start होगा तो उसमें trend upward रहेगा या downward रहेगा जाइड से बात है कि कपड़े उपड़ेगी जो industry होगी उसमें downward होगा क्योंकि recession का थोड़ा सा effect तो होगा यह और मान लीजें कि आज की हिसाब से अगर question 2020 की हिसाब से question अगर आपकी एक्जाम में पूछ ले तो में क्या कह सकता है यहीं बोल सकता ना कि हाँ downward in turnover और downward in turnover के case में आपको turnover को क्या करना है 20% reduce कर देना है ठीक है अब आईए देखिए इस problem को हम कैसे solve करते हैं आपने देख लिया problem मॉडिल सबके पास है चलिए सबसे पहले इस टिप नंबर वन पर आते हैं इस टिप नंबर वन इंडेमिनिटी पीरेड आग कब लगी है एक जुलाई दो हजार तेरा अफेक्ट कब था बिजनेस तीस नंवेंबर दो हजार तेरा तक इस्टिप नंबर टू कैलकुलेशन ओफ शॉर्ट सेल्स इसका फॉर्मूला देख लीजें शॉर्ट सेल्स इस साल यानि कि 2013 में पिछले साल की तुलना में कितना परसेंट इंक्रीज हुआ है 20 तो जाहिए से बात है कि आप स्टेंडर्स को स्टेंडर्ड करो ना बराबर पिला रहो ना तो इसको भी तो 20% इंक्रीज करोगे तो 4,00,00 था 4,00,00 था 4,00,00 था 20% ले लेंगे तो कितना आजाएगा 80 इस्टिप नमबर तीसरा इस्टिप नमबर तीसरा कैलकुलेशन ओफ जी पी आर क्रोस प्रोफिट रेशियो इसका फर्मूला क्या है भी नेट प्रोफिट प्लस insured standing charges divide by turnover multiplied by hundred question में देखिए net profit दिया हुआ है 1,80,000 insured standing charges भी question में दिया हुआ है 4. पॉइंट देखिए आप 1,20,000 और turnover भी question में दिया हुआ है turnover for the last financial year 10,00,000 multiplied by 100 तो यह आपका आगया 30% GPR अगर आप 4 च्टक तक question को complete कर लिए ना तो इसका मतलब है कि आपने आधे से ज़्यादा जंग जीत ली calculation of loss of profit loss of profit equal to short sales into GPR और short sales question में दिया हुआ है आपने calculate किया था 480 माइनस 120 तो 3,60,000 into एक लाख आठ हजार रुपए क्या वा भाई जैद step number five increase cost of working पहला पॉइंट पहला पॉइंट actual expense दूसरा पॉइंट पॉइंट actual additional expense into net profit plus short मेलिक दे राउं insured starting charges upon net profit plus total starting charges पॉइंट तीसरा turnover through increase cost into GPR question में देखिए दिया हुआ है actual additional expense कितना 18,000 18,000 net profit भी दिया हुए 1,80,000 plus insured starting charges 1,20,000 upon 1,80,000 plus 1,44,000 इसको अब solve कर दीजे तो यह आएगा 16,667 अब यहाँ पे जो actual sales है वो है एक लाग बीस हजार रुपए और GPR कितना 30% 30% इसका ले लिजे तो यहाँ जाएगा 36,000 देख लीजे आप पहले इसको थोड़ा सा destruction होगा बेटा है हमारा अब आज ही है step number 6 पे step number 6 क्या कहता है step number 6 कह रहा है statement of claim इसके लिए क्या फॉर्मूला है loss of profit प्लस actual additional expense minus saving अब आप question में देखिए loss of profit आपने कितना निकाला है तो loss of profit के लिए आप step number 4 में आईए loss of profit आपने कितना निकाला 1,8,000 actual additional expense तीनों में जो सबसे कम होगा पहला ओला पॉइंट एटीन दूसरा ओला पॉइंट 16,667 और तीसरा ओला पॉइंट 36,000 तो तीनों में सबसे कम कौम 16,667 loss of profit 1,08,000 actual additional expense 16,667 और saving जो है वो question में दिया हुआ है saving during indemnity 4972 अब आप इसको solve कर लीजे 1,08,000 1,19,695 that is your gross claim step number 7 average clause formula है gross claim into policy gross profit on annual turnover before fire policy question में देखिए तो policy आपने कितने के लिए रखी थी तीन लाग तीस हजार रुपर gross profit on annual turnover before fire तो question में देखिए दिया हुआ है turnover for the year ending 30th June 2013 कितना दिया हुआ है 11,00,000 रुपीज यह working है 11,00,000 रुपीज यह turnover है आग से पहले इसमें 20% जो upward trend है उसको भी जोड़ दीजे यह आजाएगा 2,20,000 रुपाय टोटल हो जाएगा 13,20,000 रुपाय अब इसका आप GP निकाल दीजेए